मोहिन जी अपने फार्म की ये थर्ड मेयर है।
जी भैया।
इसकी क्या डिटेल्स है हमारे व्यूअर्स को बताइए।
ये भैया सांगेरिया वाले की बेटी है करंट की।
अच्छा करंट जो घोड़ा अभी अभी छूट गया या है?
जी। नहीं अभी वो गुजरात में है।
अच्छा गुजरात में गया।
गुजरात चले गया वो।
हम्म हम्म तो उसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट आए हमारे।
ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट है उसके। ये साठ की हाइट की घोड़ी है और अभी कुछ छः एक साल की घोड़ी है।
हम्म हम्म।
एक ठान दिया हुआ है एक अभी अभी वापस अपने से, अभी सेकंड अपने स्टैलियन से कवर्ड है ये।
वो आपके पास पंच कल्याण है।
जी पच कल्याण से।
अच्छा अच्छा। हाँ वो इस पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया आएगा इसके टीका है तो।
जी ब्लेज के साथ आएगा।
हम्म, अच्छा। तो इसने पहले जो ठान दिया आपके यहीं दिया है या फिर?
इसने पहले का ठान भी हमारे पास ही दिया था।
अच्छा कौन से घोड़े से दिया था?
वो मेरे पास जो नाक का बेटा था उससे दिया था इसने।
कैसा रिजल्ट आया था वो?
बच्चा ब्लैक आया था और तिलक था।
अच्छा तिलक।
बिल्कुल बाप पे गया था जो हमारे नाक के बिल्कुल तिलक था।
हम्म हम्म। तो ये आप खरीद के लाए थे या फिर ये अपने होम के?
ये ये भी खरीदी हुई है। जी, इसको मेरे पास काफ़ी टाइम हो गया।
अच्छा खरीदी हुई है। अच्छा कितना टाइम हो गया होगा अप्रोक्स? चार पाँच साल?
तीन साढ़े तीन साल करीब तो हो गया होगा।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। तो अभी कितने महीने की शुगर है?
अभी ये रिसेंटली इसको हमने कवर कराया है, कुछ तीन एक महीने की कवर्ड हो गई है।
तीन महीने के लंबे।
जी, चेक पास अब हो ही गई है।
चेक पास है? हम्म हम्म। तो इसका डीएनए करवा रखा है? डीएनए
नहीं, डीएनए नहीं करा रखा मैंने अभी।
आपके कि, किसी एनिमल का हुआ हुआ है?
मेरे वो कोल्ड का हुआ हुआ है डीएनए।
अच्छा कोल्ट का हो गया सारंग से।
जी।
हम्म, सारंग का भी क्वालिफाई है डीएनए ग्रेड के
सारंग का भी शायद हुआ हुआ है।
हाँ अभी हुआ है क्वालिफाई।
अभी रिसेंटली हुआ हुआ है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म, तो अपने पास ये तीन मेयर और और कितनी मेयर्स क्या कलेक्शन है अपने पास?
मेरे पास मेनली जो मैं ब्रीडिंग के लिए रख रही की वो दो तीन ही है मेरे पास, बाकी मेरे पास सेलिंग वाली ज़्यादा है।
अच्छा इसकी क्या हाइट बताइए आपने?
इसकी साठ की हाइट है।
साठ की हाइट है आपका घोड़ा तिरसठ का हो गया तो आप रिजल्ट क्या एक्सेप्ट कर रहे हैं कितना तक का आएगा आपको?
जी। कुछ इकसठ, साढ़े इकसठ करीब तो होना चाहिए।
अच्छा आपके इसका पहले वाला रिजल्ट आपने सेल कर दिया?
इसका जैसे पहले वाला सेल हो गया है, अब जैसे मेरी उम्मीद तो ये है कि मतलब जैसे अब मैंने अपने स्टाइलिन से कवर कराया है, ये साठ की वो तिरसठ का है, तो बच्चा जो भी जैसे फीली आया कोल्ट आया तो वो कम से कम बासठ प्लस तो जाएगा ही जाएगा।
हम्म हम्म। सांगरिया वाला वो घोड़ा कौन सी लाइन का आता है?
वो उसका मेरे को कंफर्मेशन नहीं है मेरे को, क्योंकि मेरी तो ये परचेज हुई हुई है इस चक्कर में।
हम्म। अच्छा अच्छा। ठीक है अपन अपनी सेकंड मेयर भी दिखा देते हैं
जी।
हाँ जी मोहिन जी अपनी फोर्थ मेयर होगी।
जी।
इसकी क्या डिटेल्स है इसके बारे में हमारे व्यूअर्स को बताइए।
ये भैया प्रभात की पोती है।
प्रभात की पोती है।
जी, सुंदर की बेटी है।
अच्छा।
मदर इसकी मदर लाइन अननोन थी, चंबे में थी इसकी मदर भी।
हम्म। मदर चंबे में थी इसलिए इसमें हल्का हल्का चंबापन आ रहा।
जी, इसमें इससे हल्का हल्का इसमें चंबापन है।
हम्म।
और मदर इसकी इकसठ थी, ये भी इकसठ है।
मदर की हाइट की थी? किस हाइट की थी मदर? ये भी इकसठ हाइट की है।
जी।
इसकी एज क्या हो गई होगी?
ये कुछ सात सात एक साल की है ये।
तो कितने रिज़ल्ट दे चुकी है आपके
इसने अभी एक एक आध थान नहीं दे रखा है। अभी सेकंड अपने स्टाइलिन से कवर करा रही है सर।
एक तो इसने पहले रिज़ल्ट कैसे दिया? उसमें चंबेपन तो नहीं निकाल रही है?
नहीं, उसमें बिल्कुल कुमेद बच्चा था पच कल्याण ब्लेस के साथ।
अच्छा कौन से घोड़े से दिया था?
इसका ये उस टाइम जब मैं इसको लाया था तब ये प्रेगनेंट ही आई थी।
अच्छा अच्छा।
जी।
हम्म रिज़ल्ट आपके यहीं पे दिया था इसने?
अभी रिसेंटली इसका रिज़ल्ट हमारे यहाँ पे दिया था और बच्चा भी पाली की साइड में खड़ा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म।
अभी रिसेंट का मुझे पता नहीं है।
अच्छा अच्छा। तो अभी आपके ये घोड़े से पैक है वहाँ पे?
अभी अभी हमारे स्टेलिन से कवर्ड है ये।
अच्छा। तो आप क्या आपके स्टेलियन कौन से वाले से बड़े वाले से शिवाजी वाले से?
जी, शिवाजी वाले से।
अच्छा अच्छा। हम्म, बाकी आपको कोल्ड भी बहुत छोटा वाला बहुत प्यारा लगा मेरे को सबसे।
<laughs> जी जी।
हम्म, काफ़ी अच्छे एनिमल्स है आपके पास में। हम्म, तो इस मेरे से आपको सेल करने का विचार है या इसको होल्ड करने का अच्छा ये सेल के लिए।
जी, ये सेल के लिए है भैया। जी।
हम्म, ठीक है लाइन एज की है ये भी प्रभात लाइन की होगी देवली लाइन।
प्रभात लाइन की है। जी।
हम्म,
इसका फादर एक्सपायर हो चुका है सुंदर, पैंसठ की हाइट का वो स्टेलियन था।
अच्छा किस जगह खड़ा था वो?
वो तो मुझे आइडिया नहीं है कहाँ खड़ा था।
हम्म हम्म,
मेरे पास बस कुछ प्रूफ थे तो उस बेस पे अपन ने की थी इसकी डील।
अच्छा अच्छा।
जी।
ठीक है तो इसका डीएनए तो हो नहीं सकता।
नहीं, अब पॉसिबल नहीं है।
हम्म हम्म, ठीक है थैंक यू भैया।
थैंक यू थैंक यू भैया।